नमस्कार साथियों, मैं रवीन सिंह यूपीएससी कोच अपने यूट्यूब चैनल RaWin Academy में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं और भारतीय इतिहास युद्धों की एक श्रृंखला में भी आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। इस श्रृंखला के अंतर्गत हम लोगों ने कवर किया था तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध। आज हम लोग इसमें पढ़ेंगे चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध, जो कि अंतिम आंग्ल मैसूर युद्ध होगा। तो साथियों, मैं आपको बता दूं कि अंग्रेजों की पॉलिसी क्या थी। अंग्रेजों की पॉलिसी थी युद्ध करो, फिर अगले युद्ध की तैयारी के लिए कुछ दिन के लिए शांति स्थापित करो, अर्थात पहले युद्ध करो, फिर निर्णय ना निकले तो संधि कर लो, थोड़े दिन के लिए शांति स्थापित कर लो और उसी बीच में अगले युद्ध की तैयारी करके इतनी स्ट्रांगली युद्ध करो कि शत्रु को पराजित करके उसके साम्राज्य को अपने साम्राज्य में मिला लो। तो इसी नीति के तहत ये चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध किया गया। आइए इसके बारे में हम लोग समझते हैं। जैसा कि आप इसमें बोर्ड में इसका फ्रेम देख रहे होंगे, इसका ड्राफ्ट आप देख रहे होंगे इस युद्ध का। इसमें हुआ क्या, जो चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध था वो लॉर्ड वेलेजली के काल में लड़ा गया। लॉर्ड वेलेजली एक साम्राज्यवादी गवर्नर जनरल था जिसने भारत में सहायक संधि को बड़े विस्तारपूर्वक तरीके से लागू किया था। तो सत्रह सौ अट्ठानवे में लॉर्ड वेलेजली, कब? सत्रह सौ अट्ठानवे में लॉर्ड वेलेजली भारत में गवर्नर जनरल बनकर आया। लॉर्ड वेलेजली गवर्नर जनरल बनकर आया, गवर्नर जनरल बनकर आया। अब आप देखिएगा कि इसमें इस दौर में फ्रांस में फ्रांस में नेपोलियन बोनापार्ट एक तानाशाह बन चुका था और पूरे यूरोप को नेपोलियन बोनापार्ट का डर सता रहा था। तो अंग्रेजों को भी इसका डर सता रहा था कि कहीं नेपोलियन बोनापार्ट भारत ना आ जाए और सारा मामला गड़बड़ा दे। तो लॉर्ड वेलेजली ने लॉर्ड वेलेजली ने आरोप लगाया टीपू पर। तो क्या आरोप लगाया इसने टीपू पर, यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। लॉर्ड वेलेजली के द्वारा टीपू पर लगाया गया आरोप, ये आरोप क्या है आइए इसको समझते हैं। आरोप ये था कि टीपू निज़ाम प्लस मराठों के साथ मिलकर हमारे विरुद्ध षड्यंत्र रच रहा है। क्या कर रहा है? षड्यंत्र रच रहा है, षड्यंत्र रच रहा है। एक तो आरोप ये लगाया। दूसरा आरोप लगाया कि टीपू विदेशों से पत्र व्यवहार कर रहा है हमारे विरुद्ध, विदेशों से पत्र व्यवहार, विदेशों से पत्र व्यवहार कर रहा है। विदेशों में जैसे अफगानिस्तान से, मॉरिशस से, कुस्तुनतुनिया से और फ्रांस से ये पत्र व्यवहार कर रहा है। तो टीपू ने कहा कि नहीं नहीं नहीं, ये मैं पत्र व्यवहार नहीं कर रहा हूँ, वहाँ से कुछ मजदूर भारत में आए थे रोजगार खोजने के लिए। तो वेलेजली तो चाह ही रहा था कि कोई बहाना ढूंढे और हम इसके ऊपर आक्रमण कर दें। तो ये वेलेजली के द्वारा जो बहाना ढूंढा गया ये पर्याप्त था युद्ध की शुरुआत करने के लिए। तो लॉर्ड वेलेजली ने कहा कि टीपू सुल्तान से कि तुम हमारी सहायक संधि स्वीकार करो। तो टीपू सुल्तान ने सहायक संधि स्वीकार करने से मना कर दिया और इसने आक्रमण कर दिया। कब? 1799 में, 1799 एडी में आक्रमण किया। आक्रमण दो तरफ से किया गया, पूरब और पश्चिम से, यानी ईस्ट से आक्रमण किया गया और वेस्ट से आक्रमण किया गया। दोनों तरफ से इसको घेरा गया, वेस्ट से भी आक्रमण हुआ और ईस्ट से। ईस्ट से आक्रमण किसने किया? जनरल हेरिस और कर्नल वेलेजली ने। और वेस्ट से आक्रमण किसने किया? जनरल स्टुअर्ट ने। इस फ्रेमवर्क में आप देख पा रहे होंगे। परिणाम क्या हुआ? युद्ध लड़ता हुआ, सॉरी, युद्ध में टीपू लड़ता हुआ मारा गया और इस तरीके से मैसूर का पतन हो गया फाइनली। और इन लोगों ने क्या किया, वेलेजली ने, अंग्रेजों ने एक मैसूर के वोडेयार वंश के एक बालक कृष्णराज को गद्दी पर बिठा दिया, दो वर्षीय बालक, और उससे सहायक संधि कर ली। बाकी मैसूर के हिस्से को अंग्रेजी साम्राज्य में मिला लिया और टीपू के परिवार को बंदी बना लिया। और बाद में टीपू के जो दो लड़के पहले तीसरे युद्ध में कैद कर दिए गए थे उनको पेंशन दे दी गई। इस तरीके से ये मैसूर साम्राज्य को अंग्रेजी साम्राज्य में मिला लिया। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि मैसूर साम्राज्य को अंग्रेजी साम्राज्य में किसने मिलाया, तो वो कौन था गवर्नर जनरल? लॉर्ड वेलेजली। अब इस युद्ध के बाद लॉर्ड वेलेजली बड़े घमंड में बोलता है एक स्टेटमेंट, कहता है कि अब पूरब, पूरब का साम्राज्य हमारे कदमों में है। क्या बोला ये? अब पूरब का साम्राज्य हमारे कदमों में है। अब पूरब का साम्राज्य हमारे कदमों में है, हमारे कदमों में है। ये कौन कहता है? लॉर्ड वेलेजली। ये लॉर्ड वेलेजली का स्टेटमेंट है।
अब ये कहता है कि पूरब का साम्राज्य हमारे कदमों में, ठीक है, मतलब अब ये भारत को अब कोई नहीं बचा सकता है, ये अब हम जीत लेंगे, ठीक है, पूरब का साम्राज्य हमारे कदमों में है। तो इस तरीके से आप आपने समझा ये चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध। तो साथियों, अगर आपको इन सभी चीज़ों का पीडीएफ नोट चाहिए तो आप हमारे RaWin Academy के ऑफिशियल चैनल उस पर ऐप पर जाइए, RaWin Academy के ऐप पर जाइए, ये प्ले स्टोर पर आपको मिल जाएगा। इसका लिंक हम इस वीडियो में शेयर कर देंगे, आप वहां से क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए, हमारे इस ऐप में पहुंचिए और आपको ये सारी चीज़ें वहां पर मिलना शुरू हो जाएंगी फ्री में। तो साथियों, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं हम लोग अगले फिर किसी इंटरेस्टिंग युद्ध के साथ। पुनः धन्यवाद।